नमस्कार दोस्तों आज मैं आपको हमेशा की तरह एक और शक्तिशाली उपाय बताने जारे हूं जी हां आज मैं आपको बताऊंगे एक अनोखा शक्तिशाली वश्ची करन का उपाय जिससे आप किसी को भी अपने वश्च में बहुत आसानी से कर सकते हैं कोई भी व्यक्ति हो जिसे आप अपने वश्च में करना चाहते हैं वे आपका पडोसी हो या आपकी पडोसन हो या आपका पती हो या आपकी पतनी हो या फिर हो आपके परिवार का कोई अन्यस्दस्य जिसे आप अपने वश्च में करना चाहते हो उससे अपनी बात मनवाना आपको सिर्फ कुछ नहीं करना है बस हम आपको एक ऐसा उपाय बताएंगे जो वश में करने के लिए सबसे शक्तिशाली वशी करण का सरल उपाय है यह है उपाई बहुत ही आसान है तो इस उपाई को करने के लिए मैं आपको बताती हूँ कि कौन सी विधी का इस्तमाल किया जाएगा और कैसे इस उपाई को आपको करना होगा क्योंकि इस उपाई को करने की विधी बेहत सरल है जिसको आप घर में बहुत आसानी से कर सकते हैं और ये सारी सामग्रियां भी आसानी से आपको आपके घर में उपलत हो सकती है तो इस उपाए को करने के लिए सबसे पहले आपको लेना होगा एक कागर्स जी हाँ बिल्कुल और इस कागस के साथ आपको लेना होगा एक रेट कलर का मारकर इन दोनों चीजों से आप कर सकते हैं जुपाएं और किसी को भी कर सकते हैं अपने वश में तो चले मैं आपको पताती हूँ कि कैसे इस कागज और इस मारकर से आप किसी को भी अपने वश में कर सकते हैं आपको करना होगा क्या कि इस कागज पर लिखने होंगे तीन शब्द जी हाँ आपको इस कागज पर लिखना होगा वशम भकम वश आपको ये तीन शक्त इस कागस पर लिखने होंगे और ये लिखने के बाद आपको इस के बाद में क्या करना है एक ची जिहान रखेगा जब आप इस उपाय को करें तो पुरी श्रद्धा के साथ करिएगा उसके बाद में आप ये लिखने के बाद इन शब्दों के साथ जिस व्यक्ति को अपने वश में करना चाहते हैं उस व्यक्ति के नाम के साथ सोने से पहले रात को बिस्तर पर लेटे हुए आख बंद करके पांच बार बोलना है यानि कि ये लिखने के बाद जब आप बिस्तर पर लेट गए हूं उसके बाद इन तीनों शब्दों के साथ जो आपने इस पेपर पर लिखे हैं इन तीनों शब्दों के साथ उस व्यक्ति का नाम पांच बार बोलें जिसको आप अपने वश में करना चाहते हैं और इसके बाद इस पेपर को अपने तक्ये के नीचे रखकर आपको सोना है ताकि कि नीचे रखकर इसको सो जाए और सुभा उठने के बाद उस व्यक्ति के आपको पांच बार फिर से नाम लेना है और नाम लेने के बाद आपको सुभा सुभा नाने से पहले ही उस कागस को अपने घर के बाहर गड़ा खोद कर जहां पर कोई देखे नहीं या फर जाला तर कोई आता जाता नहीं हो उस कालगस को वहाँ पर दबा देना है और मिट्टी में अच्छी तरीके से उसको दबा दे फिर देखेगा कि यह कोई भी हो यानि कि कोई भी व्यक्ति हो या फिर कुछ भी हो वो आप उसको अपने वश में कर सकते हैं आपके वश में कीया है वहां के वश में हो जाएगा ये एक रिया गरंटी से आप के कारगर सावित होगी क्योंकि इस उपाय को बहुत से लोगोंने करके अपने इक्षाए पूरी चीया है उस fulf्न से गए उपायी नहीं समझाया हो उपाई करने की विदी नहीं समझाय हो तो आप हमारे गुरुजी से संपर्ग कर सकते हैं नमबर आपकी स्क्रीन पर लगातार दिखाया जा रहे हैं क्योंकि गुरुजी बहुत तप करते हैं जब करते हैं फिर सिध्धियां प्राप्ट करते हैं और आप केरे से आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं अगर आप भी गुरुदी से बात करना चाहते हैं तो 24 गंटे में किसी भी समय नमबरों पर संपर्क कर सकते हैं फिलाल मुझे दीजिया गया जैमात अली